प्रेंड्स नमस्ते एक बफ्रीश से स्वागत है आज मैं बनाने वाली हूँ आटा नूडल तो मैंने आप लिया है एक कटोरी आटा ले लिया है और आधा चमच मैं इसके अंदर नमक डाल दूंगी और टाइट डो बना के तयार कर लेना है मैंने आटा बना के तयार कर लिया है बिल्कुल सकत गुंदा है मैंने यह आटा बहुत टाइट ताकि इसकी जो हम नूडल काटेंगे आपसे वह चिपके ना इस दूरा सा मैंने इसको टाइट गुंदा है अब इसके दो पोश्ण कर लेंगे हम तो मैंने रोटी बेल के तयार कर लिया है इसको गुल नहीं बेलना है और इसको आप स्क्वेर सेप में बेल सकते हैं गुल बेलना कुई जरूरी नहीं है आप इसको इस तरही के सा फोल्ड कर दे जाएंगे थोड़ा सा सुखाटा लगा देंगे ताकि आपस में चिपके ना इसको बिल्कुल इस तरह से तयार कर लेंगे इसे अब पत्ली पत्ती स्लाइसे इसकी हम काट के तयार कर लेंगे इसको सारी स्लाइसेस कट गई है और अब इसको कर लेते हम पानी में बॉयल पानी भी हमारा गरम हो चुका है डाल देते हैं पानी के अंदर तर मैं डाल दूंगे कढ़ाई में दो चमस्त तेल बारिक चॉप प्याज सिम्ला मस्त डाल देंगे इसके अंदर अब डाल देंगे टमाटर बारिक चॉप के एगए अब मैं डाल दूंगे इसके अंदर पास्ता मसाला सबको करते हैं अच्छे से मिक्स मसाला भी तयार हो गया पास्ता भी उबल के तयार हो गया है अब मैं डाल दूंगे इसके अंदर जो आपको और पसंद हो वैजिटेबल मिला सकते हो और…चीज उपर से डाल सकते हो मैंने सिम्पल तरीके से आपको बना कर बताया है आप ऐसे भी बना सकते हो आप अपने पसंद किनुण सार और भी वैजिटेबल मिला सकते चीज डाल दे दे, फ्रेश मलाई डाल दीजे और भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसके अंदर मैगी मसारा डाल दीजे मैंने बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाया है लेकिन ये भी बहुत अच्छा बनकर तयार हुआ है खाने में भी टेस्टी है एक बार आप इसे जरूर ट्राय कीजिए बहुत अच्छा बनकर तयार होता है आपको अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इसे लाइक करें सस्क्राइब करें थैंक यू और एक बार आप जरूरी से ट्राइ कीजिए थैंक यू